Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो में आपका स्कोर क्या रहता है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, अनअकैडमी प्लस के बहुत सारे बेनिफिट हैं। जब, जब आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन कर लेते हैं तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं, जैसे कि live classes, weekly test, structured courses, unlimited access, study plan, study material, test analysis, expert guidelines, personal guidelines, ये सारी चीज़ें आपको अ, मिल जाती है जब आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन कर लेते हैं। और देखिए अभी आपको सफलता बैच और यहाँ पे complete batch on general studies ये मिल रहा है, अ, यानी कि स्टार्ट होने वाला है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं और ssc कैटेगरी में भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपका कोई दोस्त है या फिर आप खुद ही किसी दूसरी कैटेगरी में, अ, प्रिपरेशन करना चाहते हैं, जैसे कि यूपीएससी हो गया, किसी भी एग्जाम के लिए, तो तब भी आप ये सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं स्टडी टेन कोड लगा के। जितनी फीस आपको दिख रही है ये स्टडी टेन कोड अप्लाई करते ही और भी कम हो जाएगी, और अगर आपके पास कुछ क्रेडिट कॉइन्स हैं उसको अप्लाई करेंगे तो ये फीस और भी कम हो जाएगी। तो आप ज्वाइन करके सब्सक्रिप्शन अच्छे से अपनी कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्रिकेट टीम ने 2019-20 विजय हजारे ट्रॉफी जीती है? क्वेश्चन का आंसर आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूला करें, ठीक है ना, लाइक जरूर कर दिया करें। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कर्नाटक ने जीता है, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होने वाला है। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से किन वस्तुओं में ईंधन के रूप में ब्यूटेन का उपयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल यहां पे सही आंसर होगा ऑल ऑफ the above, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ब्यूटेन का कई बार जो है ना फॉर्मूला भी पूछ लिया जाता है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो इसका फॉर्मूला है सी फोर एच टेन, यह भी आपसे कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, तो इसको जरूर याद रखिएगा। ठीक है, butane formula C four H ten के साथ एक कार्बनिक यौगिक है जो चार कार्बन परमाणुओं के साथ एक क्षारीय भी है, ठीक है ना, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, किस वर्ष नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद सरकार का गठन किया था? क्वेश्चन है in which year Azad Hind government was formed by Netaji Subhash Chandra Bose. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, बिल्कुल कोशिश करिए, कोशिश करनी चाहिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1943 में। ठीक है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दोस्तों आज़ाद हिंद गवर्नमेंट का फॉर्मेशन किया था 1943 में, और एग्जैक्ट डेट की मैं बात करूं तो 21 अक्टूबर 1943 था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है दोस्तों। ऑलराइट, चले अगला क्वेश्चन आता है कि ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है?
तो ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे आप सही जा रहे हैं, गुवाहाटी शहर भी है, डिब्रूगढ़ भी है और तेजपुर भी है, यानी कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑल ऑफ the above, उपरोक्त सभी। तो right answer is option D. ठीक है, कोशिश करिए कि हर एक क्वेश्चन का आंसर करें, भले ही गलत हो बट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर आना चाहिए। क्वेश्चन आता है पांचवा, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है? Which of the following is international date line? तो गाइज इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वह 180 डिग्री लॉन्गिट्यूड हो जाएगा, यानी कि A is the right answer. ये आपको याद रखना है अभी। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की अनुसूची 8 में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा निर्देशित नहीं है? बिल्कुल देखिए दोस्तों, हमारे आपको पता है कि शेड्यूल 8 में 22 भाषाएं हैं। ठीक है, हमारे संविधान में शेड्यूल 8 में दोस्तों 22 भाषाओं के बारे में बात की गई है, बट उनमें से एक नहीं है, कौन सी? अंग्रेजी, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज 22 भाषाओं में से नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, और इस इसे बहुत सारे, बहुत बेसिक क्वेश्चन नहीं है बट बहुत सारे स्टूडेंट इसको गलत कर देते हैं, तो प्लीज़ इसको गलत ना करिएगा, ये आपको याद रखना है आगे के लिए भी। क्वेश्चन आता है, निम्न में से किसके द्वारा भारत के राष्ट्रपति पर महाअभियोग लगाया जा सकता है? जल्दी से बताइए। पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि महाअभियोग क्या होता है। राष्ट्रपति को महाअभियोग के जरिए अवधि समाप्त होने से पहले हटाया जा सकता है दोस्तों, और इसको लगाया जा सकता है पार्लियामेंट यानी कि संसद के द्वारा। ठीक है, यह आपको याद रखना है। ऑलराइट, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना? हाँ, ये ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। यह प्रक्रिया दोस्तों सदन के दोनों सदनों यानी कि लोकसभा और लोकसभा और राज्यसभा में की एक शुरुआत हो सकती है इसकी। ठीक है ना, मतलब किसी भी सदन में ये बिल लेके आया जा सकता है इंपीचमेंट का। क्वेश्चन आता है, महमूद गजनी के साथ उसके भारतीय अभियान के दौरान कौन भारत आया था दोस्तों? बिल्कुल देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव, ये सभी आए थे, यानी कि right answer is option D. ठीक है, उन्होंने पूरे भारत में यात्रा की और तहकीक ए हिंद या किताब उल हिंद पुस्तक लिखी थी, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? Where is Humayun tomb located? तो देखिए हुमायूं का मकबरा दोस्तों कहाँ पर स्थित है, इसका सही आंसर होगा न्यू दिल्ली, यानी कि C is the right answer. ठीक है, ये आपको याद रखना है, कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। चलिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है, जल्दी से बताइए।
तो फटाफट से देखिए एक बार ट्राई करके कि आप सही कर पा रहे हैं नहीं। Which of the following is not correct, तो इसमें सही आंसर होगा दोस्तों तूतीकोरिन पोर्ट केरल में नहीं है, तो कहाँ पर है? फिर आपके दिमाग में आ रहा होगा तो कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा तमिलनाडु। ठीक है, चलिए भाई चलते हैं नेक्स्ट। और देखिए गाइज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.